News Nasha, आदत हर खबर की।
जय श्री राम। 22 जनवरी पूरी दुनिया के लिए और पूरे सनातन धर्मावलंबियों के लिए सबसे महत्वपूर्ण दिन है। यह दिन इतिहास में अमर हो जाएगा। प्रभु श्री राम की Ram Mandir के लिए जिस प्रकार सनातनियों ने 550 वर्षों तक लड़ाई लड़ी, अंततः 2019 में हमें विजय को प्राप्ति हुई। Ram Mandir जो एक सम्मान का विषय है, Ram Mandir जो पूरे सनातन धर्मावलंबियों के लिए एक गुरूर का विषय है। और ऐसे में आज जिस प्रकार विपक्षी पार्टियां एक दूसरे के प्रति, यानी प्रभु श्री राम के कभी मंदिर के प्रति, कभी bjp सरकार के प्रति, कभी आरएसएस के प्रति, कभी चंपत राय के प्रति, कभी विश्व हिंदू परिषद के प्रति, तो कभी रामचरितमानस के प्रति, एक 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 करके लोगों के ऊपर जो प्रहार विपक्षी पार्टियों के द्वारा हो रहा है, यह अपने आप में दुखदाई है। भारत सरकार यह कार्यक्रम को नहीं करा रही है, यह कार्यक्रम को Ram Mandir ट्रस्ट करा रही है और विश्व हिंदू परिषद दोनों मिल करके। तो विश्व हिंदू परिषद और Ram Mandir ट्रस्ट का यह जिम्मेवारी है कि किसको बुलाया जाए और किसको नहीं बुलाया जाए। ऐसे में विपक्ष जिस प्रकार आज परेशान है, विपक्ष जिस प्रकार आज हताश है, पहले श्री राम का विरोध करना और अब Ram Mandir में जबरदस्ती जाने की वकालत करना, और जब उन्हें निमंत्रण मिला तो निमंत्रण मिलने के बाद भी उसे ठुकराना, यह कहीं ना कहीं प्रभु श्री राम का अपमान है, जो बहुत ही दुखदाई है। प्रभु श्री राम सबके हैं, किसी एक व्यक्तिगत पार्टी के नहीं है और किसी एक व्यक्तिगत जाति के नहीं हैं। प्रभु श्री राम चराचर जगत के सभी मनुष्यों के हैं। देवी देव देवी देवताओं में भगवान विष्णु का एक अपना अलग पहचान, अलग अलग एक दर्शन है। भगवान विष्णु के सातवें अवतार के रूप में प्रभु श्री राम का इस धरती पर प्रकट होना हुआ। जब दुनिया में आताताई और विधर्मी लोग बढ़ गए, जब रावण जैसा विधर्मी पूरी दुनिया में हाहाकार मचा दिया, तब प्रभु श्री राम का जन्म हुआ। ताड़का, सुबाहु, मारीची नामक बहुत सारे राक्षस जिनका प्रभु श्री राम ने वध किया। इसलिए कहा जाता है, प्रवेश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा, गरल सुधारि करहि मिताई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई। शांतम शाश्वत प्रमेय मरधम निर्वाण शांति प्रदम, ब्रह्मा शंभु फनेन्द्र शब्य मनसम, वेदांत वेदम विभुवम, रामाख्यम जगदीश्वरम, वंदे भूपाल चुंडामणिम।
प्रवेश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। इसी श्लोक से अब विलंब के कारण स्वामी कृपा करो गुरु अंतर्यामी। अब मंदिर में प्रभु श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा में किसी प्रकार का विलंब नहीं होना चाहिए, जिस प्रकार विपक्षी पार्टियां और सो कॉल्ड शंकराचार्य, शंकराचार्य अविमुक्तेश्वरानंद जी और भी एक दो शंकराचार्य जी ने जिस तरह अपना रोष व्यक्त किया है, यह अपने आप में दुखदाई है। उन्हें सोचना चाहिए कि 550 वर्षों से जिस प्रकार Ram Mandir को प्राप्त करने के लिए हमने सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई लड़ी और अंततः विजय को प्राप्त हुए। आज मुहूर्त की बात की जाती है तो सूर्य उत्तरायण हो चुके हैं और आज, आज खरमास का अंत हो गया है, यानी मकर संक्रांति हो गई है। मकर संक्रांति के बाद सभी शुभ कार्य शुरू होते हैं और प्रभु श्री राम का Ram Mandir का जो निर्माण हो रहा है वह विशेष, अ, सर्वार्थ सिद्धि और विशेष अमृत काल के विशेष महामुहूर्त, जिसमें 84 सेकेंड का विशेष मुहूर्त है, जिसे अभिजीत मुहूर्त कहते हैं। इस अभिजीत मुहूर्त में जिस प्रकार का प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम तय हुआ है, यह निश्चित तौर पर बहुत ही सुखदाई है। आने वाले 100 वर्षों तक और 1000 वर्षों तक यह इतिहास में समय अमर रहेगा। प्रभु श्री राम घट घट के वासी हैं। जन्म से लेकर मृत्यु तक प्रभु श्री राम के नाम का चर्चा जो है वह जरूरी हो जाता है, चाहे वह सनातन धर्म में जन्म लेने वाला कोई भी किसी भी जाति का व्यक्ति हो, उच्च नीच हो, गरीब हो, अमीर हो अथवा कोई भी हो। शुरुआत जो है राम राम से शुरुआत करते हैं। प्रातः काल का मनुष्य का जब जन्म होता है तो जय सीताराम जय सीताराम कहा जाता है और अंत में राम नाम सत्य है। यही जो है विशेष प्रभु श्री राम एक ऐसे हैं, हे राम कभी तो कभी हाय राम, तो कभी राम राम, कभी जय सिया राम, कभी जय श्री राम, कभी जय सीताराम। कुछ विपक्षी पार्टियां जय श्री राम के नारे पर भी विरोध जताते हैं, जबकि मैं यह मानता हूं कि कहीं ना कहीं उनको ज्ञान की कमी है। जय श्री राम, श्री मतलब महालक्ष्मी को श्री कहा गया है, और महालक्ष्मी के अवतार मां सीता हैं, उनकी जय हो, मां सीता की जय हो, प्रभु श्री राम की जय हो, इसलिए जय श्री राम कहा गया है। भाषा में विभक्ति, भाषा में बदलाव होने के कारण कहीं जय सीताराम, कहीं जय श्री राम, कहीं जय सिया राम, कहीं जय जय राम, कहीं राम राम। तो इसमें विपक्षी पार्टी हो अथवा कोई भी व्यक्ति हो जो प्रभु श्री राम का विरोध करता है वह रामद्रोही है और रामद्रोही अपने आप में दुखदाई है, घातक है। मैं ऐसा मानता हूं कि प्रभु श्री राम किसी जाति में विभक्त नहीं है। उन्होंने अपने कार्यकाल में प्रभु श्री राम जब से जन्म हुआ उनका तब से लेकर और सरजू में समाधि तक उन्होंने सभी जाति और यहाँ तक कि सिर्फ मानव जाति नहीं बल्कि रीछ, भालू, बंदर, उन सब के साथ सहयोगात्मक रूप से जीवन जिया। भील का विशेष रूप से माता सबरी का बेर खाया उन्होंने। सुग्रीव के भाई बाली से उनकी पत्नी तारा को मुक्त कराया। और ऐसे ही प्रभु श्री राम पुरुषोत्तम महामर्यादा पुरुषोत्तम नहीं है। महिलाओं का सम्मान करना, स्त्री जाति का सम्मान करना प्रभु श्री राम के रगरग में वास करता है। इसलिए स्त्री जाति के सम्मान की रक्षा के लिए, माता सीता की रक्षा के लिए रावण की लंका पर चढ़ाई करके और विजय को प्राप्त किए। भगवान श्री राम ने रावण को वध किया। रावण के वध में उनके भाई विभीषण का भी सहयोग रहा, जबकि देखा जाता है कि उनकी सेनाओं में एक से बढ़कर एक महाशक्तिशाली थे। इसके बावजूद भी सत्यमेव जयते, सत्य की विजय होती है, इसलिए प्रभु श्री राम का विजय प्राप्त हुआ। ऐसा माना जाता है कि जो सत्य पर रहता है वह परेशान जरूर हो सकता है, लेकिन वह परास्त नहीं होता। इसीलिए प्रभु श्री राम सत्य पर विजय प्राप्त करके और अधर्म पर धर्म का पताका फहराया, असत्य पर सत्य का पताका फहराया। प्रभु श्री राम अनुकरणीय प्रत्येक मायने में है। अपने अच्छे पुत्र के रूप में पिता की आदेश का पालन करना और पिता के सम्मान की रक्षा के लिए ऐसा माना जाता है कि माता कैकेयी ने विशेष रूप से प्रभु श्री राम से प्र, प्रभु प्रभु श्री राम के पिता दशरथ जी से एक दो वर मांगा था, तो उसमें से एक वर में प्रभु श्री राम को वनवास और दूसरे वर में अपने बेटे भरत को चौदह वर्ष तक जब प्रभु श्री राम जंगल में थे तो उन्हें उनके खड़ाव रख करके पूजा करने का अवसर प्राप्त हुआ था। माता कैकेयी ने अपने पुत्र भरत को राजगद्दी की मांग की थी, लेकिन राजगद्दी पर भरत जी नहीं बैठ पाए थे। प्रभु श्री राम जो घट घट में वासी है, हर कण कण में वासी है, ऐसे ayodhya धाम की नगरी को बारंबार प्रणाम है, बारंबार प्रणाम है। मैं ayodhya धाम में विजय पताका का ज्यादा से ज्यादा श्रेय भारतीय जनता पार्टी को देता हूं, इसलिए भी देता हूं कि भारतीय जनता पार्टी के तीन एजेंडे ayodhya, मथुरा और काशी में ayodhya का पूर्णता हुआ, ayodhya पर पूर्ण विजय प्राप्त हुआ और काशी में विशेष कॉरिडोर का भी निर्माण हुआ।
मथुरा भी विजय प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि असत्य पर सत्य का विजय प्राप्त करना सत्यमेव जयते ही होता है। ऐसा लोग मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी एजेंडा चलाती है। मैं ऐसा मानता हूं कि अगर सनातन धर्म की रक्षा के लिए, सनातन धर्म के विजय प्राप्ति के लिए अगर कोई एजेंडा भी रखती है भारतीय जनता पार्टी, तो इसमें दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। आज जितने भी सेकुलर पार्टियां हैं वह भले ही भारतीय जनता पार्टी का विरोध कर रही हो, लेकिन कोई भी यह कहने से कतरा नहीं सकता कि अगर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में नहीं होती तो हम विजय को प्राप्त नहीं करते, Ram Mandir को प्राप्त नहीं करते। अगर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने विजय दिया है तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और उनके कार्यकर्ताओं का योगदान रहा है और अंततः सत्य की विजय होती है। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में भी सिद्ध कर दिया गया कि ayodhya में जो Ram Mandir बन रहा है उस मंदिर के नीचे पहले भी मंदिर था, उस मंदिर के नीचे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जो प्राप्त किया पुरानी मूर्तियां, जो प्राप्त किया घंटा घड़ियाल, जो प्राप्त किया शंख, जो प्राप्त किया धनुष, जो प्राप्त किया चक्र गदा, यह सब सिद्ध करता है कि प्रभु श्री राम का वहां मंदिर था और प्रभु श्री राम उस मंदिर में विराजने के योग हुए। अंततः हमारे राम भक्तों को विजय की प्राप्ति हुई। 22 जनवरी को विशेष महामुहूर्त है और इस मुहूर्त में मैं पूरे देश के सनातनियों से आग्रह करता हूं कि इस दिन आप प्रभु श्री राम का जब मंदिर का विशेष प्राण प्रतिष्ठा है उस समय घर में अपने 5 दीपक को जलाएं, प्रभु श्री राम के रामचरितमानस का रामायण का पाठ करें, हनुमान चालीसा और सुंदरकांड का पाठ करें, श्री राम नाम का ज्योत को जलाएं और शाम को विशेष दिवाली मनाएं, घर में मिठाइयां बांटें, पटाखा फोड़ें और एक दूसरे से प्रेम भाव का प्रदर्शन करें। यह हमारा विजय 550 बरस के बाद जो विजय प्राप्त हुआ है, निश्चित तौर पर यह विजय सनातन का विजय है, यह विजय राम भक्तों का विजय है, यह विजय राम प्रेमियों का विजय है। लेकिन हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि जो राम, जो भारतीय जनता पार्टी में जो विरोध कर रहे हैं लोग, जो विपक्षी हैं, उसमें भी रामद्रोही कम और राम भक्त ज्यादा हैं। रामद्रोही इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि जो congress पार्टी संचालित होती है सोनिया गांधी जी के द्वारा, जो congress पार्टी संचालित होती है राहुल गांधी के द्वारा वो लोग सनातन धर्म सिर्फ नामधारी है, सनातन धर्म को नहीं मानते। वो लोग ज्यादातर वो लोग ज्यादातर जो है वह ईसाई धर्म को बढ़ावा देते हैं। ऐसे में आज जरूरत है प्रभु श्री राम के मंदिर में प्रभु श्री राम का नमन करना। जय श्री राम, जय श्री राम।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha.